Hello everyone, welcome to Nayra study. अब आप सब कैसे हैं? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे और अपनी स्टडी को कंटिन्यू कर रहे होंगे। फ्रेंड्स, आज के वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे, क्योंकि पिछली वीडियो में भी हम लोगों ने इसी टॉपिक से, यानी आपका जो फर्स्ट लेसन हो जाता है, इस टॉपिक से हमने कुछ टॉपिक्स उठाए और उस पर डिस्कस की, ठीक है ना। तो इसमें आपका पहले तो लेसन का नाम क्या हो जाता है वो देख लेते हैं। अनुपात, समानुपात, अनुलोम एवं प्रतिलोम समानुपात का अर्थ, ठीक है। तो इसमें हम लोगों ने किन चीजों पर डिस्कस किया, तो इसमें पहले सबसे पहले अनुपात पर डिस्कस किया और आज आपका समानुपात हो जाता है, इस पर डिस्कस करेंगे। तो पहले अनुपात के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, इसके बारे में रिवीजन थोड़ा सा कर लेते हैं, क्योंकि रिवीजन बहुत ही ज्यादा जरूरी हो जाता है, ठीक है ना। तो अनुपात क्या है? तो अनुपात वास्तव में गणित में दो समान प्रकार की संख्याओं का तुलनात्मक अध्ययन है। क्या है? तो तुलनात्मक अध्ययन है, या दो समान प्रकार की संख्याओं में एक प्रकार का संबंध क्या कहलाता है? तो जो ये संबंध है ये अनुपात कहलाता है, ठीक है ना। जैसे आप इस तरह से भी कह सकते हैं, यानी जब तक राशियां समान प्रकार की नहीं होंगी तब तक उसकी तुलना नहीं हो सकती। तो बिल्कुल कि जब तक समान प्रकार की दो राशियां नहीं होंगी तब तक उसकी तुलना नहीं की जा सकती। तो इन सब चीजों पर डिस्कस किया। उसके बाद अनुपात के प्रकार को देखा, यानी कितने प्रकार के होते हैं। तो जैसे वर्गानुपात हो जाता है, वर्गमूलानुपात हो जाता है, घनानुपात हो जाता है, घनमूलानुपात हो जाता है और प्रतिलोमानुपात हो जाता है और संयुक्त अनुपात हो जाता है। तो इसके बारे में डिटेल में डिस्कस किए। आज हम लोग क्या चीज, किन चीज, यानी किन चीजों पर डिस्कस करेंगे, तो समानुपात पर डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। तो नाम ही से पता चल रहा है, यानी समानुपात। तो इसको देख सकते हैं, समानुपात यानी समान, सम है ना, सम यानी बराबर, सम यानी क्या होता है तो बराबर है ना। और अगर बात की जाए अनुपात यानी समानुपात, यही तो हुआ ना। तो इस तरह से भी आप कह सकते हैं, यहाँ पे आपका क्या हो जाता है, तो ये आपका अनुपात हो जाता है, यानी समानुपात ये हो जाता है। जो अनुपात बराबर या समान हो उन्हीं को समानुपात कहते हैं। यहाँ तक आपका हो गया। अब इसको समझ लेते हैं, यहाँ पे पेज ले लेते हैं, उसके बाद क्वेश्चन बाद में देखेंगे। तो सबसे पहले ये चीज देखेंगे कि इसको किस तरह से समझ सकते हैं कि ये अनुपात है, समानुपात है, क्या चीजें हैं, तो इनको जानेंगे। यानी कहीं पे इस तरह से आपको लिखा हुआ मिल जाए, ठीक है। और ऐसे भी, तो इसका मतलब क्या होता है, आप अगर इस पोजीशन में लिखा हो तो इस तरह से आप लिख सकते हैं, और अगर इस तरह से तो इस तरह से तो लिख सकते हैं ना। ये चीज हम लोग पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। अब यहाँ पे मान लीजिए ए अनुपात बी है, कितना है, तो ए अनुपात बी है और सी अनुपात आपका डी है। तो इसको कैसे लिख सकते हैं, इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं ए बटा बी और आपका बराबर सी बटा डी, है ना। तो इन दोनों को बराबर कर दें तो कैसे कहेंगे, यानी ये कैसे हो जाएगा, तो ये क्या कहा जाएगा, तो ये समानुपात कहा जाएगा, है ना। तो लिखा इस तरह जाएगा, देख लें किस तरह से लिखा जाएगा। जब इसको लिखेंगे तो हम किस तरह से लिखेंगे, तो आपका यहाँ पे लिख देते हैं लाइन खींच के, ए अनुपात बी और समानुपात सी अनुपात डी, इस तरह से आप इसको लिख सकते हैं। और ये आपका क्या हो जाता है, जो ये सिंबल है, यानी ये आपका जो सिंबल है टू डॉट है, तो इसको क्या कहते हैं, तो ये आपका जो सिंबल है इसको कहते हैं अनुपात चिन्ह। क्या कहते हैं, तो इसको अनुपात चिन्ह कहते हैं, है ना, अनुपात चिन्ह कहते हैं। और देखिए अनुपात चिन्ह भाग के चिन्ह से उत्पन्न हुआ है। अगर बात की जाए कि ये उत्पन्न कहाँ से हुआ, तो ये भाग के चिन्ह से उत्पन्न हुआ है। तो आप खुद ही देख ले, जैसे आप इस तरह से, तो ये डिवाइड का सिंबल यही तो होता है, और मान ले ये लाइन आप हटा दे तो आप इसी तरह से तो करेंगे ना। तो यानी क्या हुआ, यानी अनुपात चिन्ह जो हो जाता है वो भाग के चिन्ह से उत्पन्न हुआ है। यहाँ तक आपका क्लियर हो गया होगा। I hope आप लोगों को चीजें समझ में आ रही होंगी। अब देखिए यहाँ पे समझ लेते हैं कि जब दो अनुपात समान है, क्या है, जब दो अनुपात, यहाँ पे लिख देते हैं, जब दो अनुपात समान है, अनुपात समान है, ठीक है ना, तो इसको क्या, ये जो आपका सिंबल हो जाता है, यानी चार बिंदुओं से इसको दर्शा सकते हैं, वन टू थ्री फोर, यानी चार बिंदु है ना, तो चार बिंदुओं से इसे दर्शा सकते हैं। या दो लाइनें खींचे तो भी बराबर है। अब आप दो लाइनें इसको खींचें इस तरह से, दो लाइनें है ना, इस तरह यहाँ पे एक डॉट, यहाँ पे डॉट, यहाँ पे डॉट और यहाँ पे डॉट, तो इस तरह से भी आप इसको दिखा सकते हैं। यहाँ तक हो गया ना। और जो ये चिन्ह आपका हो जाता है, ये जो आपका सिंबल हो जाता है, इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं समानुपात। किसका सिंबल ये हो जाता है, तो समानुपात का सिंबल ये हो जाता है।
अब यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं कि जब दो अनुपात समान हो तो क्या चीज, जब दो अनुपात, दो अनुपात समान हो तो, समान हो तो किस तरह, तो ए अनुपात बी और समानुपात सी अनुपात डी, इस प्रकार से लिखने को क्या कहते हैं, तो समानुपात कहते हैं। इस तरह से जब आप लिखेंगे तो इसको क्या कहेंगे, इसको समानुपात कहेंगे। और इसमें देखिए इसको सरल कैसे किया जाता है, तो इसको भी देख लेते हैं। तो जो आपका पहला हो जाता है यानी कि ए अनुपात बी हो जाता है, इसको किस तरह से लिख सकते हैं, तो ए अनुपात बी को आप ए बटा बी में आप इस तरह से लिख सकते हैं। और आपका समानुपात यानी ये बराबर, यही तो हुआ ना कि ये चार बिंदु जो है तो इस तरह से भी तो आप लिख सकते हैं ना इसको। तो यहाँ पे बराबर का निशान हो गया। और ये आपका जो सी अनुपात डी है तो सी बटे डी आपका हो जाता है। अब क्या करेंगे, वज्र गुणन कर देंगे, जिसको क्या कहते हैं, कैंची गुणा। तो वज्र गुणन जब ऐसे करेंगे तो इस तरह से आप इसको कर देंगे। अब किसका गुणा किसके साथ, तो ए गुणे डी, यही तो होगा ना। तो आपका यहाँ पे लिख देते हैं ए गुणे और यहाँ पे आपका डी हो जाता है और बराबर आपका बी गुणे सी हो जाता है, बी गुणे सी आपका हो जाता है। यहाँ तक आपका हो गया। अब आप इसको एक चीज और एक तरीके से आप और समझ सकते हैं, इसको पहले हम इस कर देते हैं। यहाँ पे आप देखिए जैसे आपका ए अनुपात बी है ना, और समानुपात सी अनुपात डी, यानी अब यहाँ पे किस तरह समझ सकते हैं, जो आपका ए और ये डी है इसको क्या कहते हैं, यानी जो बाहर पड़ने वाले पद हैं उनको क्या कहेंगे। देखिए ए भी आपका इधर है बाहर है और डी भी आपका बाहर है, तो इसको क्या कहेंगे, तो इसको कहेंगे बाह्य पद। क्या कहेंगे, तो बाह्य पद कहेंगे, या आप इसको बाहरी संख्या भी कह सकते हैं। और आपका जो बी और ये आपका सी हो जाता है, इसको क्या कहेंगे, इसको कहेंगे मध्य पद। क्या कहेंगे, तो इसको कहेंगे मध्य पद, ठीक है ना, इसको मध्य पद कहेंगे। एक बार फिर से रिवीजन कर लेते हैं इसको, फिर से देख लेते हैं, समझ लेते हैं कि जो आपका ये बाहरी नंबर है तो इसको क्या कहेंगे, यानी आपका ए इस साइड में है और डी आपका इस साइड में है, तो इसको क्या कहेंगे, इसको बाह्य पद कहेंगे। और जो बीच में है तो इसको क्या कहेंगे, इसको मध्य पद कहेंगे। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब देखिए हम इस तरह से बोल सकते हैं कि समानुपात में बाह्य पदों का गुणनफल बराबर मध्य पदों के गुणनफल के। क्या चीज कि इस तरह से देखिए समझ सकते हैं कि बाह्य पदों का गुणनफल, बाह्य पद कौन? तो ए और डी, यही तो है ना बाह्य पद। तो ए और डी का यानी बाह्य पदों का गुणनफल और मध्य पदों के गुणनफल, यानी यहाँ पे आप समझ लें बाह्य पदों का गुणनफल, बाह्य पदों का गुणनफल और आपका बराबर हो जाता है, यहाँ पे देखिए जगह नहीं है लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे एडजस्ट करते हैं, मध्य, मध्य पदों का गुणनफल है ना, मध्य पदों का गुणनफल ये आपका हो जाता है। तो अनुलोम तथा प्रतिलोम, प्रतिलोम समानुपात क्या होता है इसके बारे में भी जानेंगे। तो I hope आपको समानुपात समझ में आ गया होगा, यानी इसमें बाह्य पद, मध्य पद, इन, इन पे सब क्वेश्चंस भी कुछ करेंगे, लेकिन नेक्स्ट वीडियो में अभी हम लोग पहले चीज़ों को समझेंगे, किस तरह से क्या होता है, किसके कौन से सिंबल हैं, कैसे क्या किया जाता है, मध्य पद क्या होता है, बाह्य पद क्या होता है। जब आप इसकी चीज़ों को समझ लेंगे, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, तब आप क्या करेंगे, आपके सामने क्वेश्चंस आएंगे, आप लोग अपने आप से ही आंसर निकाल पाएंगे, ठीक है ना। तो पहले इसके कॉन्सेप्ट को समझ लेते हैं, उसके बाद क्वेश्चंस को करेंगे। तो यहाँ पे आपका ये हो गया। अब हम लोग देखेंगे अनुलोम तथा प्रतिलोम समानुपात। इसमें अब है अनुलोम समानुपात, है ना। तो पहले अनुलोम समानुपात देखेंगे, फिर प्रतिलोम समानुपात देखेंगे। तो अनुलोम समानुपात किसे कहते हैं, इसको रब कर देते हैं, ठीक है ना। तो अनुलोम, अनुलोम समानुपात, समानुपात, अनुलोम समानुपात ऐसे अनुपात से संबंध जिससे एक पद के बढ़ने से दूसरे पद का मान भी बढ़ जाए, यानी अनुलोम समानुपात कहलाता है। क्या अनुलोम समानुपात कहलाता है कि ऐसे अनुपात से संबंध जिससे एक यानी एक पद के बढ़ने से दूसरे पद का मान भी बढ़ जाए, वो अनुलोम समानुपात कहलाता है। या यूं कह लें, एक पद में मान घटने से दूसरे पद में भी मान घट जाए, ऐसे संबंध को अनुलोम संबंध कहा जाता है। तो इसको देखिए अनुलोम समानुपात भी आप कह सकते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं अनुलोम समानुपात भी आप कह सकते हैं, प्लस आप क्या कह सकते हैं, सीधा समानुपात भी आप कह सकते हैं। और चीज़ों को हम लोग इस तरह से समझेंगे, जैसे कुछ एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। जैसे एक पुस्तक का मूल्य आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे आपका एक पुस्तक का मूल्य, एक पुस्तक का मूल्य बराबर कितना है तो छह रुपए है, ठीक है ना। तो इस तरह से दो पुस्तक का मूल्य कितना हो गया, तो दो पुस्तक का मूल्य कितना हो गया, जब एक पुस्तक का मूल्य छह रुपए है तो दो पुस्तक का मूल्य बारह रुपए हो गया, है ना, तो बारह रुपए हो गया। इसी तरह से तीन पुस्तक का मूल्य कितना कितना हो गया, तो तीन तीन पुस्तक का मूल्य आपका हो गया अट्ठारह रुपए, है ना। छह कम छह, छह दूनी बारह, छह तिया अट्ठारह, तो अट्ठारह रुपए हो गया। अब यहाँ पे देखिए सात पुस्तक का मूल्य कितना हो गया, तो सात पुस्तक का मूल्य कितना हो गया, जब एक पुस्तक का मूल्य छह रुपए था तो सात पुस्तक का मूल्य आप कैसे निकालेंगे, तो सात गुणे छह है ना, तो सात छंग बयालीस रुपए, तो बयालीस रुपए हो गया, है ना, बयालीस रुपए हो गया। यानी अनुलोम संबंध है, यानी सीधा संबंध है कि आपने एक पुस्तक खरीदी तो छह रुपए की, फिर दो पुस्तकें आपने खरीदी तो एक पुस्तक छह की तो दो पुस्तक बारह रुपए की, इसी तरह तीन पुस्तक आपकी अट्ठारह रुपए की हो गई। तो ये सीधा संबंध कहलाता है, यानी अनुलोम संबंध ये कहलाता है। जैसे यहाँ पे देखिए, जैसे दो पुस्तकों की संख्या बढ़ रही है, वैसे वैसे यहाँ पे देखिए जैसे जैसे क्या है, जैसे आपने यहाँ पे दो पुस्तक थी तो बारह रुपए हो गया, फिर तीन पुस्तक थी तो अट्ठारह रुपए हो गया, यानी जैसे जैसे पुस्तकों की संख्या बढ़ रही है, यहाँ पे समझ लें, इसके, इसकी जो परिभाषा है उसको भी समझ लें, थोड़ा सा लिखते हुए चलते हैं। जैसे जैसे क्या है, तो जैसे जैसे पुस्तकों की संख्या बढ़ रही है, है ना, जैसे जैसे पुस्तकों की संख्या बढ़ रही है वैसे वैसे क्या हो रहा है, संख्या बढ़ रही है, वैसे वैसे क्या हो रहा है यहाँ पे, वैसे वैसे चीजें भी, यानी जैसे जैसे क्या है कि पुस्तकें पुस्तकों की संख्या बढ़ रही है, एक चीज के बढ़ने से दूसरी चीज भी बढ़ रही है, यानी पुस्तक बढ़ रही है तो उसका रेट भी, यानी आपने एक पुस्तक खरीदी तो छह रुपए, दो पुस्तक खरीदी तो बारह रुपए, तीन पुस्तक खरीदी तो अट्ठारह रुपए, सात पुस्तक खरीदी तो बयालीस रुपए, यानी पुस्तक बढ़ रही है तो उसका आ, उसका जो उसके जो दाम है वो भी बढ़ रहे हैं, है ना। तो ये कैसा संबंध कहलाता है, तो ये अनुलोम संबंध कहलाता है। इस तरह से और भी कुछ एग्जाम्पल से देख लेते हैं। एग्जाम्पल आपका हो जाता है, जैसे मान लीजिए चार पुस्तक का मूल्य चौबीस रुपए है, कितना है, तो चार पुस्तक का मूल्य चौबीस रुपए है, कितना है, तो चौबीस रुपए है। तो इस अकॉर्डिंग दो पुस्तक का मूल्य कितना होगा? तो जब चार पुस्तक का मूल्य चौबीस रुपए है तो यानी पहले आपको पता होना चाहिए कि एक पुस्तक का मूल्य कितना है है ना? तो उसी अकॉर्डिंग तो आप करेंगे। तो यानी दो पुस्तक का मूल्य बारह रुपए है और एक पुस्तक का मूल्य छह रुपए है, यही तो हुआ ना। तो चार पुस्तक का मूल्य चौबीस रुपए है तो दो पुस्तक का मूल्य कितना हो गया? तो दो पुस्तक का मूल्य बारह रुपए आपका हो जाता है यहाँ पे। यानी पुस्तक की संख्या बढ़ी तो मूल्य भी बढ़ा और पुस्तक की संख्या घटी तो मूल्य भी घट गया। यानी पहले चार पुस्तक थी तो चौबीस रुपए, फिर पुस्तकों की संख्या घटी, घटकर दो ही रह गए तो मूल्य भी घट गया। यानी ये कैसा अनुपात है? ये अनुलोम समानुपात या सीधा समानुपात हो जाता है। उसके बाद यहाँ पे देख लेते हैं, थोड़ा सा और समझ लेते हैं। देखिए, एक चीज के बढ़ने से दूसरी चीज बढ़ रही है, यानी एक चीज के बढ़ने से, यानी यहाँ पे देखिए चार पुस्तक तो चौबीस रुपए है ना। अगर यहाँ पे आ, कह देते कि सात पुस्तक का मूल्य कितना है तो फिर उसी के अकॉर्डिंग आपको वर्क करना रहता है। यानी जब आपका क्या पुस्तकें बढ़ रही हैं तो दाम भी बढ़ रहे हैं और पुस्तकें घट रही हैं तो दाम भी घट रहे हैं। तो क्या होता है, यानी एक चीज के बढ़ने से दूसरी चीज बढ़ रही है। तो यहाँ पे हम लोग समझ लेते हैं कि एक चीज के बढ़ने से दूसरी चीज बढ़ रही है तो क्या होगा, तो समानुपात, अनुलोम समानुपात। और एक चीज के घटने से दूसरी चीज घट रही है तो क्या होगा, तो अनुलोम समानुपात। यानी एक चीज के घटने से दूसरी चीज घट रही है, एक चीज के बढ़ने से दूसरी चीज बढ़ रही है। यही तो है ना कि एक चीज घट रही है, यानी अगर पुस्तकों की संख्या बढ़ रही है तो दाम भी बढ़ रहे हैं, अगर पुस्तकों की संख्या घट रही है तो दाम भी घट रहे हैं। जैसे आप यहाँ पे समझ लें कि जैसे तीन घंटे में पंद्रह किलोमीटर कोई व्यक्ति चलता है, जैसे आप यहाँ पे देख लें कि तीन घंटे में पंद्रह किलोमीटर है ना, पंद्रह किलोमीटर कोई व्यक्ति चलता है, तो छः घंटे में, छः घंटे में क्या होगा, छः घंटे में तो डबल हो गया ना, ती, तीन घंटे में पंद्रह किलोमीटर चलता है तो छः घंटे में तो तीस किलोमीटर। यही तो हुआ कि जब समय बढ़ा तो इधर की भी संख्या आपकी बढ़ गई, यही चीज तो हुआ ना। तो एक राशि बढ़ी तो क्या हुआ, दूसरी राशि भी बढ़ रही है। और यहाँ पे एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे आपका हो जाता है चार घंटे में, चार घंटे में सोलह किलोमीटर, कितना, तो सोलह किलोमीटर कोई व्यक्ति चल रहा है।
तो दो घंटे में, दो घंटे में कितना चलेगा? तो दो घंटे में देखिए, यानी जब चार घंटे में सोलह किलोमीटर तो दो घंटे में आठ किलोमीटर, यही तो हुआ ना, यानी एक राशि के घटने पर दूसरी राशि घट गई। तो यहाँ पे क्या हुआ? तो यहाँ पे अनुलोम समानुपात हो जाता है। इस तरह से चीज़ें I hope आप लोगों को समझ में आ रही होंगी। अगर कहीं पे कोई डाउट है, कोई कोई किसी कॉन्सेप्ट को आप क्लियर करना चाहते हैं तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें, हम उसका रिप्लाई आप लोगों को ज़रूर से ज़रूर देंगे। अब यहाँ पे देख लेते हैं प्रतिलोम समानुपात, है ना, क्योंकि अभी हम लोग क्या कह रहे थे, हम लोग क्या चीज़ पढ़ रहे थे, तो हम लोग अनुलोम समानुपात के बारे में पढ़ रहे थे। अब देखेंगे प्रतिलोम समानुपात। प्रतिलोम समानुपात यानी क्या होता है, तो उल्टा होता है, यानी एक चीज बढ़े तो दूसरी चीज घट जाए। प्रतिलोम समानुपात का मतलब क्या होता है, उल्टा। यहाँ पे लिख देते हैं प्रतिलोम समानुपात, समानुपात यानी उल्टा, है ना, उल्टा होता है, यानी एक चीज बढ़े तो दूसरी चीज घट जाए। जैसे किसी काम को बीस व्यक्ति, कितने, तो बीस व्यक्ति, बीस व्यक्ति यानी आदमी है ना, बीस व्यक्ति कितने, तो दस दिन में करते हैं। कितने दिन में करते हैं, तो दस दिन में करते हैं। तो जब चालीस व्यक्ति होंगे तो कितने दिनों में करेंगे, तो क्या होगा, तो इसमें यानी एक चीज जब बढ़ रही है तो दूसरी चीज घट रही है। या, यानी मान लीजिए आप अकेले कोई काम करें तो टाइम लगेगा, लेकिन जब ज़्यादा लोग वही वर्क को, वही कार्य को, उसी कार्य को करेंगे तो क्या होगा, वो जल्दी से हो जाएगा, है ना। तो इसमें एक चीज जब बढ़ रही है तो दूसरी चीज घट रही है, तो इसी को क्या कहते हैं, प्रतिलोम समानुपात कहते हैं, है ना। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, तो 20 जब आदमी यानी 20 व्यक्ति थे तो 10 दिन में वही काम हो रहा था, लेकिन जब 40 व्यक्ति हो गए तो वही काम आपका 5 दिन में हो गया, ठीक है ना। और समझ लेते हैं, जैसे चौदह आदमी हैं, है ना, 14, तो यहाँ पे समझ लेते हैं 14 आदमी हैं और 28 दिन में कोई काम कर लेते हैं, यानी 28 डेज में कोई काम कर लेते हैं, है ना। तो 24 आदमी, 24 आदमी कितने दिनों में काम करेंगे, है ना, 24 आदमी कितने दिनों में काम करेंगे, तो इसको भी सॉल्व करेंगे। लेकिन यहाँ पे चीज, चीजें समझने की हैं कि कॉन्सेप्ट क्या है, यानी कि 14 आदमी थे तो 28 दिन में वो कार्य किया जा रहा था, लेकिन जब आदमियों की संख्या बढ़ गई तब क्या होगा, तो दिनों की संख्या घट जाएगी ना, क्योंकि ज़्यादा लोग होंगे तो काम जो है जल्दी हो जाएगा। तो ये क्या है, तो ये किसको दर्शा रहा है, ये दर्शा रहा है प्रतिलोम संबंध को दर्शा रहा है।
तो अब हम लोग क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं, कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं, उसके बाद और भी क्वेश्चंस करेंगे जो नेक्स्ट क्लास में आपके होंगे, यानी लेक्चर नंबर तीन में होंगे। यहाँ पे हम लोगों ने कॉन्सेप्ट को क्लियर किया। क्वेश्चन है आपका, एक व्यक्ति एक व्यक्ति आठ घंटे में चौबीस किलोमीटर चलता है तो वो पाँच घंटे में कितने किलोमीटर चलेगा? तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन जो है वो क्या कह रहा है कि एक व्यक्ति है, तो पहले आप यहाँ पे देखिए, एक व्यक्ति आठ घंटे में, तो सबसे पहले यहाँ पे कितने घंटे दिए हुए हैं, तो आठ घंटे दिए हुए हैं, तो यहाँ पे आप समय डाल लीजिए, है ना, घंटे या समय, समय डाल लीजिए। उसके बाद क्या कह रहे हैं कि चौबीस किलोमीटर चलता है, यानी दूरी यहाँ पे डाल लीजिए। अब देखिए समय की जगह पे आठ घंटे आप लिख लीजिए, ठीक है ना, और दूरी की जगह पे आप लिख लेंगे चौबीस, है ना, क्योंकि चौबीस किलोमीटर चलता है। फिर उसके बाद क्या कह रहा है, वो पांच घंटे में, कितने घंटे में, तो पांच घंटे में, यहाँ पे पांच घंटे में और कितने किलोमीटर चलेगा। ये देखिए कह रहा है कितने किलोमीटर, जहां पे कितने की बात हो तो क्योंकि आपको पता नहीं है तो वहां पे आप एक्स मान लेंगे। अब एरो आप बनाएंगे तो ये जो आपका अनुपात हो जाता है, इसमें एरो आपके देखिए इस तरह से एरो बनते हैं, ठीक है ना। ये अनुपात कैसा हो जाता है, तो ये अनुपात आपका अनुलोम समानुपात हो जाता है, यानी ये संबंध कैसा हो जाता है, तो अनुलोम समानुपात हो जाता है। अब क्या करेंगे आप, तो आपका आठ और पाँच यानी समय कितना दिए हुए, पहले आपका समय आठ घंटे था और दूरी चौ, यानी दूरी आपकी चौबीस, और समय आपका पाँच घंटे और दूरी आपको नहीं पता है। तो अब आप क्या करेंगे, तो आठ यहाँ पे देखिए जगह नहीं है, इस वजह से यहाँ पे वर्क किए देते हैं, तो आठ बटे पाँच आपका हो जाता है और बराबर आपका यहाँ पे चौबीस है और ये एक्स आपका हो जाता है। अब आप क्या करेंगे, कैंची गुणा यहाँ इस तरह से आप कर लेंगे। उसके बाद आप क्या करेंगे, ये जो आपका आठ है और एक्स यानी एट एक्स है ना, एट एक्स ये आपका हो जाता है और उसके बाद आपका ये चौबीस और गुणे आपका पाँच हो जाता है। तो अब आप जब ये आपका गुणे में है, क्योंकि यहाँ पे कोई सिंबल नहीं होता है तो वो गुणे, गुणा होता है ना, गुणा करना होता है, तो यहाँ पे आपने एक्स कर लिया और चौबीस गुणे पाँच और बटे आपका कितना हो जाता है, तो आठ हो जाता है। तो आठ एक कम आठ और आठ त्रिक चौबीस, तीन से आपने काट दिया और तीन और ये पाँच आपका कितना बचा, तो यहाँ पे देख लेते हैं, देखिए तीन और गुणे पाँच तो तीन पचे पंद्रह, यानी पंद्रह किलोमीटर आपका आ जाता है, यानी आपका आंसर कितना हो जाता है, तो पंद्रह किलोमीटर आंसर आपका हो जाता है। उसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि किसी कार्य को यानी किसी काम को या किसी कार्य को बारह आदमी अट्ठारह दिन में करते हैं। क्या करते हैं? तो बारह आदमी अट्ठारह दिन में करते हैं। तो आठ आदमी उस कार्य को कितने दिनों में करेंगे? क्योंकि देखिए पहले क्या था, पहले बारह आदमी थे तो उसी काम को कितने दिनों में किया जा रहा था? तो अट्ठारह दिन में किया जा रहा था। अब आदमियों की संख्या घटा दी गई है, तो जब आदमियों की संख्या घटा दी जाएगी तो क्या होगा? तो जब कम आदमी होंगे तो उसी काम को ज्यादा दिनों में किया जाएगा, है ना। तो यहाँ पे इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपका आप लिखेंगे आदमी और आप यहाँ पे लिखेंगे दिन, आप समय भी लिख सकते हैं, तो दिन या समय, ठीक है ना, दिन या समय। आदमी कितने, पहले आदमी कितने थे? तो बारह आदमी थे, तो यहाँ पे आप लिख लें बारह आदमी। और उसके बाद दिन कितने, तो दिन अट्ठारह, तो यहाँ पे आप अट्ठारह दिन लिख लें, क्योंकि ऊपर दिन तो लिखा ही हुआ है तो यहाँ पे हमने नहीं लिखा। फिर आदमी कितने रहे, तो अब, अब आदमी है आठ, तो आप, आप जो है समय कितना लगेगा यानी दिन कितने लगेंगे, तो वो आपको नहीं पता है। तो इस तरह से आप जो आपका अब ये कैसा है, तो ये अनुलोम है या प्रतिलोम है, आप लोग कमेंट, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बताएं कि ये कैसा संबंध है, अनुलोम संबंध है या प्रतिलोम संबंध है। तो यहाँ पे समझिए कि अब आप एरो लगाएंगे, एक एरो इधर का लगाएंगे और जो ये प्रतिलोम, देखिए प्रतिलोम संबंध है, तो अब आप इसको इस तरह से एरो इसमें लगा लेंगे। अब क्या करेंगे, देखिए ये बारह और आठ है, तो बारह बटे आठ ये आपका हो जाता है, बराबर आपका हो जाता है। और ये क्या, इसमें क्या करना होता है, इसमें संख्या पलट देनी होती है। देखिए जैसे ये ऊपर आपका अट्ठारह है तो इसको नीचे कर देना है, और ये जो यानी हर को अंश और अंश को हर, ऐसे भी आप कह सकते हो, या आप अट्ठारह की जगह पे एक्स, यानी आप एक्स ऊपर करेंगे, है ना। तो एक्स आपने ऊपर कर दिया और आपका ये अट्ठारह हो गया। अब आप क्या करेंगे, वही वज्र गुणन यानी कैंची गुणा, तो बारह और अट्ठारह और एट एक्स, यही तो बचा आपका ना। तो यहाँ पे आप समझ लें कि बारह गुणे अट्ठारह और आपका बराबर में हो जाता है आठ यहाँ पे और गुणे एक्स, आप ऐसे भी लिख सकते हैं, एट एक्स लिख सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपका एक्स है, तो यहाँ पे हम लोग समझ लेते हैं, यहाँ पे समझ लेते हैं कि ये बारह और ये अट्ठारह है, ठीक है ना। तो इसको यहाँ पे उठा लेते हैं, बारह गुणे अट्ठारह और आपका हो जाता है बटे में कितना रहेगा आठ, क्योंकि ये गुणे में है तो ये आठ बटे में हो जाएगा। और उसके बाद ये x आपका हो जाता है, निकालना क्या है ये जो x के, क्योंकि हमको नहीं पता है इसलिए तो हम x रखते हैं ना। तो यहाँ पे आप इसको काटेंगे तो चार दूना आठ हो जाता है, चार तिया बारह हो जाता है, दो एकम दो, दो चक्कू आठ, तो चार बार में ये कट गया। अब यहाँ पे आप देख लें, देखिए दो दो नवा अट्ठारह, क्योंकि अट्ठारह है यहाँ पे, ठीक है, दो नवा अट्ठारह, तो नौ यहाँ पे है और तीन यहाँ पे है, यानी इनका और इनका गुणा करवाना है आपस में, है ना। तो नौ त्रिक सत्ताईस, यानी आपका जो आंसर निकल कर आ गया वो सत्ताईस दिन निकल कर आ गया है, ठीक है ना, यानी आपका सत्ताईस दिन आंसर हो गया। तो यहाँ पे ये कंप्लीट हो जाता है और ये सेशन भी कंप्लीट हो जाता है। I hope आप लोगों को चीज़ें समझ में आई होंगी। अगर कहीं पे कोई चीज़ समझ में नहीं आई है तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं, हम उसका रिप्लाई आप लोगों को ज़रूर से ज़रूर देंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक आप लोग अपना ख्याल रखें और स्टडी को कंटिन्यू करें। और जब भी आप इसको देखें, जब भी क्लास अटेंड करें तो आप लोग नोट्स बनाते हुए ज़रूर चलें, ठीक है ना। Thank you.